दोस्तों, आज मैंने boult कंपनी का wirelessbluetooth headset मंगाया है, जो कि सिंगल पीस में है। तो आज इसी ब्लूटूथ का unboxing तथा review करेंगे। वैसे तो मेरे पास पहले से ही इस तरीके का wirelessbluetooth headset पड़े हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। देखिए, ये है पोर्ट्रोनिक्स का सिंगल पीस वाला bluetooth headset. इसे मैं लगभग चार सालों से यूज कर रहा था। अभी फ़िलहाल में ये ख़राब हो चुका है, क्योंकि कई बार ये गिर गया, एक दो बार तो पानी में भी गिर गया। लेकिन इसकी बैटरी बैकअप कुछ हद तक ठीक थी, लगभग तीन से चार घंटा तक टॉक टाइम बैटरी बैकअप था। तो इसी के चलते मैंने सेम इसी कंपनी का यानी पोर्ट्रोनिक्स का ही ये दूसरा bluetooth headset मंगाया, लेकिन ये सक्सेस नहीं हुआ, क्योंकि इस पुराने वाले bluetooth headset की बैटरी बैकअप जो है लगभग तीन से चार घंटे थी, लेकिन इस नए वाले का बैटरी बैकअप ज़्यादा से ज़्यादा दो घंटे है, यानी लगभग दो घंटे ही आप म्यूजिक सुनेंगे तो इसका बैटरी ख़त्म हो जाता है। इसलिए मैंने क्या किया, ये नया bluetooth headset मंगाया है। हालांकि मेरे पास ये लगभग पाँच दिन पहले ही आ चुका है और मैंने इसे खोलकर इसका यूज भी कर लिया है, ताकि मैं आप लोगों को इसके बारे में अच्छे से समझा सकूं कि ये bluetooth headset कैसा है, कैसा काम करता है, इसका बैटरी बैकअप कैसा है, इसके बारे में मैं आप लोगों को अच्छे से बता सकूं। तो चलिए इस bluetooth headset को पहले ओपन करते हैं, फिर मैं आप लोगों को इसके फीचर्स के बारे में बताऊंगा। हालांकि मैंने इसे पहले ही खोल लिया है, देखिए इसे काट कर पहले ही निकाल लिया था। आप लोगों को दिखाने के लिए मैंने फिर से इसे पैक कर दिया है। ये है इसका बिल, बिल को हम रखते हैं साइड में। ये है हमारा मेन प्रोडक्ट। यहाँ लिखा है एयर बास मोनोपोड, जो कि boult कंपनी का है। साइड में भी इसका ब्रांडिंग दिया हुआ है। अब इसके फीचर्स के बारे में जान लेते हैं। इस bluetooth headset में एक साल की वारंटी मिलती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा है वन ईयर वारंटी। इसमें जो बैटरी है वो लॉन्गर बैटरी लाइफ है, यानी काफ़ी लंबे टाइम तक ये बैटरी चलती है। ये जो मेरे पास bluetooth headset था इसमें ट्रेबल ज़्यादा है, यानी झनकार, लेकिन ये जो boult कंपनी का bluetooth headset है इसमें बास ज़्यादा है, यानी धमक। एक तरह से ये डीजे की तरह बजता है और इसका साउंड भी तगड़ा है। और इसके बाद इस ब्लूटूथ में ही माइक मिल जाता है, जो कि कॉलिंग के दौरान काम आता है। अब इसका प्राइस मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए इसके बॉक्स के ऊपर इसकी जो प्राइस है वो है छब्बीस सौ पैंसठ रुपया, जो कि मुझे मिला है छः सौ निन्यानवे रुपये में, यानी काफ़ी डिस्काउंट मिला है इस पर। चलिए बॉक्स को हम ओपन करते हैं। इस बॉक्स को ओपन करने के बाद इसके अंदर में एक और बॉक्स मिलता है, तो इस नीचे वाले बॉक्स को भी हम निकाल लेते हैं।
देखिए इसके अंदर में ये एक्स्ट्रा बर्ड दिए हुए हैं, रबड़ का एक्स्ट्रा बर्ड है, क्योंकि कभी-कभी इसका जो बर्ड होता है ये गुम हो जाता है, तो इसीलिए एक्स्ट्रा दिया हुआ है ताकि आपको बाद में परेशानी ना हो, इसका यूज आप बाद में कर सकें। यहाँ पे एक छोटा सा चार्जिंग केबल है जो कि ठीक ठाक है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अब मेन आइटम को हम निकालते हैं। तो देखिए ये है हमारा मेन आइटम, boult ऑडियो लिखा है, इसको भी खोलते हैं। इसके अंदर भी एक बॉक्स निकलेगा। देखिए इसको हम इस तरीके से निकाल लेंगे, देख सकते हैं। यहाँ पर boult कंपनी का ब्रांडिंग दिया हुआ है और इसी में देखिए ये स्विच है, देखिए टिक टिक कर रहा है, और एक छोटा सा लाइट है जो कि रेड और ब्लू कलर में ब्लिंक करती है, और उसके भी यहाँ नीचे में छोटा सा छेद है, ये माइक के लिए छेद है, और यह है चार्जिंग पोर्ट। यहीं से हम माइक्रो यूएसबी लगाकर इस bluetooth headset को चार्ज करेंगे। चलिए इसे हम ऑन करते हैं। ऑन करने के लिए थोड़ी देर हमें दबा के रखना है। तो यहाँ देखिए ब्लू कलर में लाइट जो है ब्लिंक करेगी तो ये ऑन हो जाएगा। देखिए अभी कनेक्ट नहीं है इसलिए ब्लू और रेड कलर में ब्लिंक कर रही है। जैसे ये कनेक्ट हो जाएगा तो ये रेड और ब्लू कलर में ब्लिंक करना बंद कर देगा। और इस bluetooth headset को आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन से, लैपटॉप से, टैबलेट से, यानी इन सब चीज़ों से आप कनेक्ट कर सकते हैं। इस bluetooth headset को स्विच ऑफ करने के लिए इसे आप इस तरीके से दबा कर रखेंगे तो थोड़ी ही देर के बाद ये जो लाइट है रेड कलर में ब्लिंक करेगा और स्विच ऑफ हो जाएगा। और दोबारा से ऑन करने के लिए इसे थोड़ी देर दबा कर रखेंगे तो ये ऑन हो जाएगा। लेकिन मान लीजिए यदि आपको अपने मोबाइल में इसे कनेक्ट करना है तो कनेक्ट कराने के लिए ये जो स्विच है इसको आपको कुछ देर तक दबा कर रखना है, तब तक दबा कर रखना है जब तक ये लगातार रेड और ब्लू कलर में लाइट ब्लिंक न करने लगे। तो जैसे इसमें लाइट रेड और ब्लू कलर में ब्लिंक करेगी तो आप अपने मोबाइल फ़ोन में ब्लूटूथ को ऑन कर लीजिए और सर्चिंग पे लगा दीजिए, तो वहाँ पर इस bluetooth headset का मॉडल नंबर आ जाएगा जिसे आप कनेक्ट कर सकते हैं। चलिए मैं आप लोगों को इसे कनेक्ट करके दिखाता हूँ। अपने मोबाइल के अंदर ये ब्लूटूथ को हम इस तरीके से ऑन कर लेंगे और यहाँ जो मोर ऑप्शन है, देखिए यहाँ लिखा है मोर सेटिंग, इसमें हम क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ नीचे देखिए रिफ्रेश चल रहा है और यहाँ पे इसका मॉडल नंबर आ चुका है boult एयर बॉस, इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो थोड़ी देर में ये पेयर हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है कनेक्टेड। हालांकि मैंने पहले इसे कनेक्ट कराया था इसलिए ये परमिशन नहीं मांगा, लेकिन यदि आप पहली बार कनेक्ट कराएंगे तो ये आपसे परमिशन मांगेगा, उसको आप अलाउ कर दीजिएगा तो ये कनेक्ट हो जाएगा। और जैसे ही कनेक्ट होगा इसमें जो रेड और ब्लू कलर में लाइट ब्लिंक कर रही थी वो बंद हो जाएगी। तो इस तरीके से आप इस bluetooth headset को अपने मोबाइल में कनेक्ट करा सकते हैं।
इस ब्लूटूथ को चार्ज करने में लगभग आधे घंटे का टाइम लगता है, क्योंकि मैंने इसे चार्ज किया है वन एम्पियर चार्जर से। जीरो से फुल चार्ज होने में लगभग 30 से 35 मिनट का टाइम लग गया था। जब आप एक बार इस bluetooth headset को फुल चार्ज कर लेंगे तो इसका स्टैंड बाई टाइम है 48 घंटा और टॉक टाइम टाइम है 6 घंटे का। और यदि आप इसे म्यूजिक सुनते हैं तब भी आप 6 से 7 घंटे तक कंटिन्यू लगातार आप इससे म्यूजिक सुन सकते हैं। इसकी बैटरी जल्दी ख़त्म नहीं होती है। यदि आप इस bluetooth headset को परचेज करते हैं तो आप लोग बिल्कुल इससे संतुष्ट हो जाएंगे, क्योंकि इसकी बैटरी बैकअप ही इतनी ज़्यादा है कि पूछिए मत। और इसका साउंड भी ज़बरदस्त है, इसका साउंड तेज़ भी है, इसका आवाज़ बिल्कुल डीजे जैसा आता है। तो यदि आप इस bluetooth headset को परचेज़ करना चाहते हैं तो इस bluetooth headset को ख़रीदने का लिंक मैं अपने इस video के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप चाहें तो वहां से इस bluetooth headset को परचेज कर सकते हैं। तो ये video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और video में, तब तक के लिए thank you दोस्तों।